आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के लोकप्रिय कार्यक्रम मन की बात का प्रसारण आज देश विदेश के श्रोताओं से अपने विचार करेंगे साझा। आत्मनिर्भर भारत की सफलता का श्रेय भारत की गौरवगाथा और देश की युवा शक्ति में विश्वास रखने वालों को, कहा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर आज प्रदेशभर में आयोजित होंगे आरोग्य मेले। ग्वालियर में मनेगा गौरव दिवस। और मध्यप्रदेश में भी परंपरागत हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है क्रिसमस का पर्व। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज सुबह ग्यारह बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के श्रोताओं के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये इस मासिक कार्यक्रम की छियानवीं और इस वर्ष की अंतिम कड़ी होगी। ये कार्यक्रम आकाशवाणी, दूरदर्शन, आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और न्यूज़ ऑन एआईआर और मोबाइल ऐप के समूचे नेटवर्क पर प्रसारित किया जाएगा। आकाशवाणी समाचार, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनलों पर भी इसका सीधा प्रसारण होगा। आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम के प्रसारण के तुरंत बाद ये कार्यक्रम क्षेत्रीय भाषाओं में प्रसारित किया जाएगा। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आत्मनिर्भर भारत की सफलता का श्रेय भारत की गौरवगाथा और देश की युवा शक्ति में विश्वास रखने वालों को दिया है। भारत की रक्षा क्षमताओं के बारे में विचार व्यक्त करते हुए उन्होंने कहा कि आईएनएस विक्रांत के नौसेना में शामिल होने के बाद भारत विमान वाहक पोत बनाने वाला दुनिया का छठा देश बन गया है। उन्होंने कहा कि भारत शक्तिशाली युद्धपोत भी बना रहा है, जो एक सुदृढ़ और आत्मनिर्भर राष्ट्र का संकेत है। देहरादून में स्वामी राम हिमालयन विश्वविद्यालय के पांचवें दीक्षांत समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने टीम भावना के महत्व पर कहा कि जहां व्यक्तिगत सफलता महत्वपूर्ण है, वहीं पूरी टीम के सफल होने पर ही हमें वो पहचान मिला करती है जिसके हम हकदार हैं। उन्होंने विद्यार्थियों से कहा कि वे ऊर्जा और उत्साह के साथ जीवन की चुनौतियों का सामना करें। उन्होंने भारत के युवाओं की उद्यमशीलता की भावना की सराहना करते हुए कहा कि वर्ष 2014 में लगभग चार पांच सौ ही स्टार्टअप थे, जो अब बढ़कर अस्सी हजार से अधिक हो गए हैं। लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने निर्देश दिए हैं कि oxygen PS plant, oxygen supply, isolation ward और ऑक्सीजन सपोर्टेड आईसीयू बेड सहित अन्य सभी व्यवस्थाओं को सुनिश्चित किया जाए। उन्होंने कहा कि विदेशों में बढ़ते कोरोना प्रकरणों के दृष्टिगत केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुक्रम में सभी अस्पतालों में 27 दिसंबर को मॉक ड्रिल होगा। उल्लेखनीय है कि प्रदेश के सभी अस्पतालों में कोविड नाइन्टीन उपचार को लेकर की गई व्यवस्थाओं को सुनिश्चित किया जा रहा है। व्यवस्थाओं को चाक चौबंद बनाए रखने के लिए 27 दिसंबर को होने वाले मॉक ड्रिल में सभी व्यवस्थाओं की समीक्षा भी की जाएगी।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आने वाली पांच जनवरी को हरदा जिले के छीपानेर में नर्मदा नदी पर नवनिर्मित राम लक्ष्मण सेतु का लोकार्पण करेंगे। नर्मदा नदी पर इस पुल के बन जाने से सीहोर जिले के नसरुल्लागंज से हरदा जिले की दूरी लगभग 40 किलोमीटर कम होगी। इससे क्षेत्र के लोगों को बेहतर यातायात मिलने के साथ ही समय की भी बचत होगी। समाचारों में वक्त हो चला है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या फिर AIR news ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का प्रादेशिक समाचारों में स्वागत है। पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर आज 25 दिसंबर को प्रदेश के हर एक जिले में आरोग्य मेले आयोजित किए जाएंगे। सुशासन दिवस पर लगने वाले आरोग्य मेले के संबंध में आयुष विभाग ने जिला अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किए हैं। आरोग्य मेले के माध्यम से जन सामान्य को आयुष विभाग के स्वास्थ्य कार्यक्रम और स्वस्थ जीवन शैली के प्रति जागरूक किया जाएगा। इसके साथ ही विभिन्न प्रकार की बीमारियों की रोकथाम की भी जानकारी दी जाएगी। मेले में आयुर्वेद, होम्योपैथी और यूनानी चिकित्सा का निःशुल्क परामर्श भी मरीजों को दिया जाएगा। मेला स्थल पर योग से होने वाले लाभों की भी जानकारी दी जाएगी, साथ ही निःशुल्क औषधियों का भी वितरण किया जाएगा। अटल जी के जन्म दिवस को आज ग्वालियर के गौरव दिवस के रूप में भी मनाया जा रहा है। जिला कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने बताया कि ग्वालियर के गौरव दिवस पर अटल जी के प्रिय व्यंजनों के स्टॉल विशेष रूप से लगाए जाएंगे। गौरव दिवस पर समाज सेवा, खेल, संगीत और विज्ञान के क्षेत्र में उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए चार विशिष्ट व्यक्तियों को ग्वालियर सम्मान से ग्वालियर गौरव सम्मान से भी सम्मानित किया जाएगा। ग्वालियर गौरव दिवस पर शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट पर शहर में एक साथ दीप जलाकर दीपोत्सव भी मनाया जाएगा। सभी नगरवासी इस उत्सव का आनंद ले सकें, इस उद्देश्य से यूट्यूब पर इसका सीधा प्रसारण भी किया जाएगा। दुनिया भर में आज क्रिसमस का पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। ईसाई मत के लोग इस दिन ईसा मसीह का जन्म दिवस क्रिसमस के रूप में मनाते हैं। इस अवसर पर लोग अपने घरों को क्रिसमस ट्री और जगमगाते सितारों से सजाया करते हैं और एक दूसरे को उपहार दिया करते हैं। गिरजाघरों में विशेष प्रार्थना सभाओं का भी आयोजन किया जाता है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति ने क्रिसमस पर लोगों को शुभकामनाएं दी हैं। अपने संदेश में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि ये पर्व संपूर्ण मानव जाति के लिए शांति और भाईचारे का प्रतीक है। उपराष्ट्रपति जगदीश धनखड़ ने अपने संदेश में कहा कि ईसा मसीह ने प्रेम, सहानुभूति और करुणा का मार्ग प्रशस्त किया, जो हमारे जीवन में सदाचार और समाज में सहिष्णुता और सद्भाव लाता है। इससे विश्व में स्थायी शांति का भी संचार होता है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी क्रिसमस के मौके पर नागरिकों को शुभकामनाएं दी हैं। राजधानी भोपाल के साथ ही प्रदेश के अन्य शहरों में भी क्रिसमस के अवसर पर गिरजाघरों की विशेष साज सज्जा की गई है। आगामी पहली जनवरी से राष्ट्रीय संस्थानों और समग्र क्षेत्रीय केंद्रों में दिव्यांगजनों की बीमारी का निदान और उपचार शुल्क माफ किया जाएगा।
ये शुल्क माफी ऐसे दिव्यांगजनों पर लागू होगी जिनका नाम यूनिक डिसेबिलिटी आईडी कार्ड में दिव्यांग तौर पर उल्लिखित होगा और जिनके पास यूडीआई पोर्टल पर भी दिव्यांग श्रेणी का प्रमाण पत्र होगा। आधिकारिक जानकारी के अनुसार इसके अलावा ऐसे संस्थानों और केंद्रों में भी कई पाठ्यक्रमों के लिए भी शुल्क माफ किया जाएगा। शुल्क माफी 2022-23 बैच के छात्रों जो दो साल या उससे अधिक समयावधि का पाठ्यक्रम कर रहे हैं और दूसरे, तीसरे या चौथे वर्ष में हैं, उनके लिए लागू होगी। प्रत्येक राष्ट्रीय संस्थानों और समग्र क्षेत्रीय केंद्रों को विशेष आदेश दिया गया है कि वे दिव्यांगजनों की यूडीआई आवेदन भरने में मदद करें और शनिवार तथा रविवार को भी सभी लोगों को इलाज की सुविधा के लिए विशेष काउंटर बनाएं। बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे और अंतिम टेस्ट मैच में आज भारत कल के चार विकेट पर 45 रन के स्कोर से आगे खेलेगा। ढाका के शेर बांग्ला नेशनल स्टेडियम में भारत को जीत के लिए सौ और रनों की जरूरत है। भारत को जीत के लिए 145 रनों का लक्ष्य मिला है। कल खेल समाप्ति पर अक्षर पटेल 26 और जयदेव उनादकट तीन रन बनाकर खेल रहे थे। इससे पहले बांग्लादेश ने दूसरी पारी में 231 रन बनाकर 144 रन की बढ़त बनाई थी। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षेप में। हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रवि मलिमठ और न्यायाधीश विशाल मिश्रा की खंडपीठ ने जबलपुर नगर निगम सीमा क्षेत्र के तालाबों की सीमांकन रिपोर्ट शीघ्र पेश करने के निर्देश दिए हैं। छिंदवाड़ा जिले में 19 से 25 दिसंबर तक सुशासन सप्ताह मनाया जा रहा है। सुशासन सप्ताह के अंतर्गत जिले के 14 लोक सेवा केंद्रों के माध्यम से अब तक 7000 से अधिक नागरिकों को त्वरित सेवाएं प्रदान की गई हैं। धार जिला मुख्यालय पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद द्वारा मालवा प्रांत का प्रांतीय अधिवेशन आज से शुरू हो रहा है, जो 27 दिसंबर तक चलेगा। इस अधिवेशन में 17 जिलों से 1000 विद्यार्थी भाग लेंगे। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के अवसर पर कल आगरमालवा खाद्य विभाग द्वारा आयोजित किए गए जिला स्तरीय कार्यक्रम में उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों से अवगत कराया गया। और पश्चिम रेलवे रतलाम मंडल के रतलाम नागदा के मध्य चलने वाली Nagda Ratlam Nagda special passenger train आज निरस्त रहेगी। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के लोकप्रिय कार्यक्रम मन की बात का प्रसारण आज देश विदेश के श्रोताओं से अपने विचार करेंगे साझा। आत्मनिर्भर भारत की सफलता का श्रेय भारत की गौरवगाथा और देश की युवा शक्ति में विश्वास रखने वालों को, कहा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर आज प्रदेश भर में आयोजित होंगे आरोग्य मेले, ग्वालियर में मनेगा गौरव दिवस। और मध्यप्रदेश में भी परंपरागत हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है क्रिसमस का पर्व। इस बुलेटिन में इतना ही। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।